नमस्कार दोस्तों, तो जिस टॉपिक पर आज हम चर्चा करने वाले हैं वो ये है कि हाँ जी ISO 9001 2015 होता क्या है और उसकी जरूरत क्यों पड़ती है और किस तरीके से आप लोग उसको आसानी से ले सकते हैं। तो दोस्तों देखिए 9001 2015 एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स ऑर्गेनाइजेशन द्वारा एक स्टैंडर्ड बनाए हुए हैं जो क्वालिटी स्टैंडर्ड्स हैं, जो मानक बोलते हैं जिसे हम हिंदी में, उस हिसाब से आपको एक certification, एक ऐसा सर्टिफिकेट लेना जरूरी है जो कई जगह चलता है, कई जगह अनिवार्य है। जैसे कि अगर आप गवर्नमेंट टेंडर लेते हैं या गवर्नमेंट में कहीं भी आप टेंडर के लिए एप्लीकेशन दे रहे हैं तो मोस्टली वो क्या कहते हैं कि हाँ जी आपकी कंपनी ISO सर्टिफाइड होनी चाहिए 9001 2015 जो क्वालिटी स्टैंडर्ड्स हैं, मतलब ये बोलता है कि हाँ जी इस सर्टिफिकेट लेने के बाद आपको ये प्रमाणन मिल जाता है कि आपके जो भी प्रोडक्ट जो आप मैन्युफैक्चर कर रहे हो या जो भी आप सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो वो क्वालिटी स्टैंडर्ड्स के हिसाब से और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स ऑर्गेनाइजेशन के क्वालिटी स्टैंडर्ड्स के हिसाब से वो काम कर रहे हैं। दोस्तों ये वीडियो कहीं से कहीं तक किसी भी तरीके का एडवर्टीजमेंट ना है, ना इसे माना जाए ना इसे समझा जाए, सिर्फ एक ट्यूटोरियल वीडियो है नॉलेज पर्पसेस के लिए।
अब अगर हम बात करें, देखिए ISO 9001 2015 जो है वो आइडेंटिफाई करता है कि जितनी भी रिक्वायरमेंट है वो quality management system को लेके या किसी और चीज़ को लेके, जहाँ की ऑर्गेनाइजेशन और रिक्वायरमेंट्स डेमोन्स्ट्रेट करते हैं हाँ जी इनकी एबिलिटी कंसिस्टेंटली फॉलो करी जा रही है, जो प्रोडक्ट आप ऑफर कर रहे हैं वो एक तरीके से पूरी तरीके से सशक्त हैं, ठीक है। जो आप कस्टमर्स की मीट को जितनी भी जितनी भी नीड्स हैं उनको मीट कर रहे हैं, एप्लीकेबल स्टैट्यूटरी आप जितने भी कंप्लायंसेज उनको पूरा कर रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें आपका एक तरीके से ये सारी चीज़ें बोलता है कि हाँ जी अगर आप इस तरीके से काम कर रहे हैं और इस तरीके से काम करके ऐसे इस तरीके से आप बढ़ रहे हैं तो ये आप आसानी से कर सकते हैं और इसको आप आसानी से किया जा सकता है। तो अगर सिंपल वर्ड्स में बोलूं कि हाँ जी <clears throat> अगर आपको किसी भी तरीके से ISO 9001 2015 की रिक्वायरमेंट है तो वो मेनली सिर्फ इतनी है कि आपको ये सारी चीज़ें ध्यान में रखनी है कि आपका जो ISO सर्टिफाई certification है 9001 2015 वो एक निश्चित कालीन के लिए होता है, तीन साल के लिए वैलिड होता है। इसमें दो तरीके के ISO होते हैं, एक IF एक नॉन IF, तो दोनों में से कोई भी ले सकते हैं, बट गवर्नमेंट में अगर आप टेंडर अप्लाई करते हैं या टेंडर लेना चाहते हैं तो आपको IF ISO लेना पड़ेगा 9001 2015। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें हैं ISO को लेके कि हाँ जी ISO होता क्या है, किस तरीके से काम करता है, किस तरीके से एक, एक तरीके से संगठित है, किस तरीके से ये ऑथराइज है। तो ये सारे PROCESS आपको फॉलो करने पड़ते हैं। डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट्स होती है वो मैं अभी बता दूंगा क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं, किस किस तरीके के डॉक्यूमेंट लगते हैं ISO 9001 2015 अगर आप लेना चाहते हैं तो। इसके अलावा देखिए ऑल द रिक्वायरमेंट जो 9001 2015 ISO की है वो जेनरिक होती है और अटेंडेड होती है कि हाँ जी सारी एप्लीकेबल है ऑर्गेनाइजेशन पे और आपकी ऑर्गेनाइजेशन बिल्कुल सही तरीके से काम कर रही है, रिगार्डलेस उसका टाइप क्या है, उसकी साइज क्या है, उसका प्रोडक्ट क्या है, उसकी सर्विसेज क्या है, वो किस तरीके की चीज़ों में डील कर रहा है, क्या हिसाब किताब है क्या नहीं है। अब बात करते हैं कि हाँ जी बेनिफिट्स क्या है ISO 9001 2015 के कुछ बेनिफिट्स हैं।
कोई भी बिजनेस जो उसको लेता है उसको कुछ बेनिफिट्स का ध्यान रखना पड़ता है, जैसे कि सूटेबल होना चाहिए बोथ स्मॉल और लार्ज ऑर्गेनाइजेशन दोनों पे। बेटर इंटरनल मैनेजमेंट होता है इसका। अगर आप इसको ले रहे हैं तो देखिए इसको लेने के बाद ये होता है कि हाँ जी स्मॉल और लार्ज ऑर्गेनाइजेशन दोनों पे चल जाता है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि हाँ जी स्पेसिफिकली ये बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के लिए चाहिए। आजकल तो छोटे छोटे जो कंपनीज हैं जो टेंडर लेना चाहती हैं उनको इसकी रिक्वायरमेंट होती है। तो जो टेंडर लेना चाहते हैं वो IF ले सकते हैं, जो जिनको टेंडर की रिक्वायरमेंट नहीं है, जो सिर्फ एक क्वालिटी प्रमाण के तौर पर शो, शो करना चाहते हैं कि नहीं हमारी ऑर्गेनाइजेशन या हमारी कंपनी ISO 9001 2015 प्रमाणित है, वो नॉर्मली भी ले सकते हैं विदाउट एनी IF. उसके बाद एक और बेनिफिट है कि हाँ जी आपका जो इंटरनल मैनेजमेंट है वो अच्छा हो जाता है। ऑब्वियसली बात है जो आपकी कंपनी है उसको अगर एक प्रमाण मिल जाएगा कि हाँ जी हमारी कंपनी प्रमाणित है 9001 2015 के, तो ऑब्वियसली बात है थोड़ा सा कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है और कॉन्फिडेंस बिल्डअप होने के बाद इंटरनल मैनेजमेंट भी स्ट्रांग होना शुरू हो जाता है। इसके बाद बात आती है लेस वेस्टेज की। ऑब्वियसली बात है जो आपकी वेस्टेज है, अगर आप इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के स्टैंडर्ड्स को फॉलो करेंगे, आप अपनी कॉस्ट को कम करने की कोशिश करेंगे, तो आपकी जो वेस्टेज है वो कम हो जाएगी, बिल्कुल कम होएगी और उससे आपको फायदा भी मिलेगा। आपकी इंक्रीज इन एफिशिएंसी और प्रोडक्टिविटी बढ़ती है और प्रॉफिट भी बढ़ते हैं, बिकॉज आप जब अपनी कॉस्ट कम करेंगे, आप इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स फॉलो करेंगे, आप इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स ऑर्गेनाइजेशन के जो दिए हुए प्रमाणित मानक हैं उनको फॉलो कर रहे हैं, तो आपकी जो एफिशिएंसी है मैन्युफैक्चरिंग में हो, चाहे आप सर्विस सेक्टर में हो, चाहे आप प्रोडक्ट्स में हो, वो बढ़ेगी, आपकी प्रोडक्टिविटी भी बढ़ेगी इन लीव कोर्स ऑफ बिजनेस, और उसके बाद आपका प्रॉफिट तो बढ़ना जायज ही जायज है, क्योंकि ये सारी चीजें बढ़ेंगी तो ऑब्वियसली बात है वो भी होगा। इसके बाद आपका जो कस्टमर रिटेंशन है, मतलब जिस जो आप कस्टमर लेना चाहते हैं अपने प्रोडक्ट के बेसिस पे या अपने सर्विसेज जो आप प्रोवाइड करते हैं उसके बेसिस पे, या कोई मैन्युफैक्चरिंग प्रोवाइड कर रहे हैं उसका जो आउटकट आउटपुट प्रोडक्ट है उसके बेसिस पे, वो भी आपका कस्टमर रिटेंशन इजीली हो जाएगा। रीजन फॉर बीइंग, आप जब ISO 9001 2015 मार्केट में जाएंगे तो ऑब्वियसली बात है दूसरे लोग आपको प्रमाणित समझेंगे और उसी तरीके से आपको अपने साथ लेने की कोशिश करेंगे और सारी चीजें हो जाएंगी। कंसिस्टेंट रहना है आपने, आउटकम आपका बिल्कुल कंसिस्टेंट होना चाहिए, मेजर्ड और मॉनिटर्ड होना चाहिए, क्योंकि ये सारी चीजें मानी जाएंगी। और अगर आप देखें तो ये सारी चीजें जब ही मानी जाएंगी जब आपका ISO 9001 2015 आप ले लेंगे। तो आपके आउटकम बिल्कुल कंसिस्टेंट होने चाहिए, मेजर्ड होने चाहिए, मॉनिटर्ड होने चाहिए, तो इससे आपको बहुत सारी जगह पे फायदा मिलेगा। आपके आउटकम अच्छे आएंगे, आपकी मेजरमेंट अच्छी होगी, आपकी मॉनिटरिंग अच्छी होगी। ग्लोबली रिकॉग्नाइज स्टैंडर्ड्स होते हैं, तो ऑब्वियसली बात है आपके लिए बेनिफिट बहुत ज़्यादा है और बहुत ही अच्छे तरीके के बेनिफिट्स हैं। अगर मैं बोलूँ तो सिंपल वे में बोलूँ तो, क्योंकि ये जो स्टैंडर्ड्स हैं, ये जो सारे स्टैंडर्ड हैं, ये एक तरीके से इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से आते हैं, उसी तरफ से ये लिए जाते हैं, उसी तरफ से ये सारी चीज़ें बन के आती हैं, उन्हीं को ही आपने फॉलो करना है। कोई बड़ी चीज़ नहीं है, बहुत बड़ी चीज़ नहीं होती है। अगर मैं सिंपल वर्ड्स में बोलूँ आपको तो आप इजीली इसको कर सकते हैं, कोई भी बंदा इसको इजीली ले सकता है। ऐसा कुछ नहीं कि हाँ जी बहुत बड़े डॉक्यूमेंट, बहुत सारी रिक्वायरमेंट्स होती हैं, बहुत ही आसान रिक्वायरमेंट है डॉक्यूमेंट्स की, मैं आपको बता देता हूँ।
क्योंकि ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि अलग अलग चीज़ों के लिए अलग अलग रिक्वायरमेंट होती है। अब मैं बताता हूँ, देखिए इन केस आप कंपनी है तो आपको सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन लगाना पड़ेगा, अपना कंपनी का एम ओ ए लगाना पड़ेगा, आपको डायरेक्टर्स के के वाई सी लगाने पड़ेंगे और एक हद तक आपको अगर आपने जी एस टी रखा वो लगाना पड़ेगा और कंपनी का पैन कार्ड चाहिए होगा। और साथ में अगर आप आई एफ के लिए जा रहे हैं तो आपको अपना पूरा एक तरीके से सेल्स और परचेज इनवॉइस भी देने पड़ेंगे। तो ये सारी चीज़ देनी पड़ेंगी, इसके बाद आपका काम हो जाएगा। अगर आपकी एल एल पी है तो एल एल पी फर्म का जो Registration सर्टिफिकेट होता है वो, उसके अलावा एल एल पी फर्म के अलावा अगर मैं बोलूँ एल एल पी फर्म का जो आपका पैन कार्ड होगा वो चाहिए होगा, एल एल पी फर्म का आपका जो एग्रीमेंट होगा वो चाहिए होगा, ठीक है। और अब जो पार्टनर्स होंगे उनका के वाई सी चाहिए होगा। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स एल एल पी में आ गए। और अगर आप सोल प्रोपराइटर हैं तो सोल प्रोपराइटर में ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स नहीं रिक्वायर्ड होते। सोल प्रोपराइटर में आपका एम एस एम ई होना चाहिए, या आप अगर फूड सेक्टर में हैं तो एफ एस एस I होना चाहिए, आपका जी एस टी होगा तो वो भी बहुत अहम चीज़ है। तो इन तीन चारों चीज़ों में से कुछ भी हो जाए या शॉप एस्टेब्लिशमेंट हो जाए तो ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। इसके अलावा आपके डॉक्यूमेंट्स में जो भी सोल प्रोपराइटर होगा उसके के वाई सी चाहिए होंगे, voter I D, Aadhaar card, PAN card. और जो आपका अगर सिंपल वर्ड्स में बोलूँ तो एक्टिविटी, बिजनेस एक्टिविटी चाहिए होती है कि आप किस बिजनेस एक्टिविटी में डील कर रहे हैं, किस तरीके से डील कर रहे हैं, कितने प्रोडक्ट्स में आप डील करते हैं, मैन्युफैक्चर करते हैं, सर्विस करते हैं, या मैन्युफैक्चरिंग में है, सर्विस सेक्टर में है, या प्रोडक्ट्स आप किसी तरीके से ट्रेड कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखनी बहुत ज़्यादा अहम है। बेनिफिट्स मैंने आपको बताई दिए हैं, बहुत ईजिली PROCESS है, ऑनलाइन PROCESS हो जाता है बिना किसी दिक्कत के, बिना किसी परेशानी के। ऑल ओवर इंडिया सेम होता है, सिमिलर होता है, इसमें कुछ अलग अलग मानक होते हैं जिनको फॉलो कर सकते हैं आप। डिज़ाइंस अलग होते हैं और जितनी भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके अलग डिज़ाइंस हैं, उनके अलग चार्जेस हैं, उनके अलग फीस हैं, बेस्ड ऑन कि आपकी लोकेशन क्या है, क्या हिसाब किताब है, कि आप आई एफ ले रहे हैं, नॉन आई एफ ले रहे हैं, उसकी कॉस्टिंग बढ़ती कम होती रहती है, क्योंकि आई एफ थोड़ा महंगा पड़ता है, नॉन आई एफ थोड़ा कम पड़ता है। तो ये सारी चीज़ों का ध्यान अगर आप रखेंगे और इजीली रखेंगे तो आप आसानी से इस चीज़ को कर सकते हैं बिना किसी परेशानी के। तो ये सारा पुलिंदा था ISO 9001 2015 certification का, आई एफ और नॉन आई एफ दोनों के लिए। अगर आप इसके लिए जा रहे हैं तो बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखें, जैसे कि आप ये ध्यान में रखें कि आपके डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर हों, आपके डॉक्यूमेंट में कोई कमी ना निकले, और बहुत सारी चीज़ों का आपको इस तरीके से फ़ायदा भी मिलेगा, जैसे मैंने आपको बताया कि बेनिफिट्स क्या क्या हैं अपने इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें, शेयर भी कर सकते हैं आप, और कमेंट ज़रूर छोड़ के जाएं कि आपको वीडियो कैसा लगा, ताकि हम और वीडियोज़ आपके लिए बना सकें अच्छी तरीके से और बहुत ही अच्छी तरीके से। तो दोस्तों थैंक यू सो मच. अगर आपको ISO दो नौ हज़ार एक दो हज़ार पंद्रह से लेके कोई भी रिक्वायरमेंट है तो certification को लेके तो नीचे दिए हुए नंबर पे आप कनेक्ट कर सकते हैं। कोई भी आपकी क्वेरी है, I will be really happy to help you. तो आप कनेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप पे हमें नीचे दिए हुए नंबर पे। And thank you so much.